नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे कॉमन प्रैक्टिस सेट नंबर 10 के ऊपर, जो कि E M R S, T G T, P G T, B P S C TRE, U G C NET और असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम के दृष्टिकोण से सीरीज चलाई जा रही है। उम्मीद है कि अभी तक के 1 से 9 तक के प्रैक्टिस सेट को आपने देखा होगा और निश्चित तौर पर आपको अनुमान लगने लगा होगा कि किन प्रश्नों को हमें कैसे याद करना है और फिर कैसे उनको हल करना है। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम चलते हैं आज के प्रैक्टिस सेट पर बातचीत करते हैं। जो पहला सवाल यहाँ पर पूछा गया है, संधा भाषा से अभिप्राय है। ऑप्शन दिया गया है अबूझ भाषा, अस्पष्ट भाषा, ऊपर से लोक विरोधी अर्थ देने वाली किंतु साधना के विशुद्ध अर्थ को स्पष्ट करने वाली भाषा, तांत्रिकों की वह भाषा जिसमें गुह्य बातों को बहुत उदात्त ढंग से प्रस्तुत किया जाता था। तो संधा भाषा, जब हम हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ते हैं तो नाथों सिद्धों का जब हम साहित्य पढ़ते हैं, खासतौर से जो आदिकाल का पोर्शन है, जिसको कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने साहित्यिक ग्रंथ के अंतर्गत नहीं रखा, बल्कि इनको सांप्रदायिक ग्रंथ मान के इन पर अपेक्षाकृत कम विचार किया, लेकिन भाषा के विकास के दृष्टिकोण से और साहित्य के विकास के दृष्टिकोण से नाथों सिद्धों का अध्ययन हम इतिहास के अंतर्गत करते हैं। उन्हीं की भाषा कहलाती है संधा भाषा। और सवाल यहाँ पर पूछ लिया गया कि आखिरकार संधा भाषा क्या है। सही जवाब है ऑप्शन तीसरा, ऊपर से लोक विरोधी अर्थ देने वाली किंतु साधना के विशुद्ध अर्थ को स्पष्ट करने वाली भाषा संधा भाषा है। और हिंदी साहित्य का सरल इतिहास पढ़ेंगे तो वहां पर है कि नाथों सिद्धों ने अपने अंत साधनात्मक विषयों का वर्णन करने के लिए जिस भाषा का प्रयोग किया था उसे हम संधा भाषा कहते हैं। अगला प्रश्न है कि नाथ साहित्य की कमजोरी नहीं है। यहां सवाल नाथ साहित्य से पूछ लिया गया, पूछा जा रहा है कि नाथ साहित्य की कमजोरी नहीं है। ऑप्शन दिया गया है नीरसता, गृहस्थ के प्रति अनादर का भाव, रागात्मकता का विरोध, इंद्रिय निग्रह। तो यहाँ पर देखिए नाथ साहित्य के प्रवृत्ति के हिसाब से सवाल पूछा गया है और हमें बताना है कि कौन सी प्रवृत्ति उनकी कमजोरी के रूप में यहाँ पर नहीं है। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन चौथा, इंद्रिय निग्रह की जो बात नाथ साहित्य में की गई है वो उसकी कमजोरी नहीं है। अगला प्रश्न है कि राम कथा में व्याप्त अति प्राकृत तत्वों के प्रति संशयग्रस्त होकर किस कवि ने ब्राह्मणी राम कथा की प्रतिक्रिया में नई रामकथा गढ़ ली? ऑप्शन दिया गया स्वयंभू, पुष्पदंत, धनपाल, वीरचंद्र सूरी। तो यहाँ पर जो सवाल पूछा गया है आपको बड़ा ही इसको आराम से हल करना है। कहा गया कि राम कथा में व्याप्त अति प्राकृत तत्वों के प्रति संशयग्रस्त होकर किस कवि ने ब्राह्मणी रामकथा की प्रतिक्रिया में नई रामकथा गढ़ ली? सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, पुष्पदंत।
पुष्पदंत ने जो रचनाएं की महापुराण और उत्तर पुराण, और ये सब किसमें है? चौपाई में। ये भी आप ध्यान में रखिए, सवाल पूछा जाता है। बाकी जो भी कवियों का यहाँ पर जिक्र किया गया है, इनके समय को और इनके रचनाओं को बिल्कुल आप अपने ध्यान में रख सकते हैं। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ तुलसीदास का नहीं है? कौन सा ऐसा ग्रंथ है जो तुलसीदास का नहीं है? आमतौर पर इस तरीके का प्रश्न प्राय परीक्षाओं में आता रहा है। गीतावली, रामचंद्रिका, विनय पत्रिका, दोहावली। तो हमें नहीं पर जोर देना है और देखना है कि कौन सी ऐसी रचना है जो तुलसीदास की नहीं है। सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, रामचंद्रिका। रामचंद्रिका जो रचना हो गई वो केशवदास की हो गई। और ऐसा माना जाता है कि तुलसीदास के रामचरितमानस की प्रतिक्रिया में केशवदास ने रामचंद्रिका को एक रात में लिखा था। यह भी तथ्य आपको किताबों में मिल जाता है। तो केशवदास जो कि संवाद योजना के लिए जाने जाते हैं और इनकी जो रामचंद्रिका है अपने संवाद योजना के लिए ही फेमस है। बाकी ऑप्शन में जो भी विकल्प दिए गए हैं, गीतावली, विनय पत्रिका, ये सब तुलसीदास के ग्रंथ है। रामचंद्रिका इनका ग्रंथ नहीं है। अगला प्रश्न है, रैण गवाई सोई के दिवस गवाई खाई, हीरे जैसे जन्मू है कौड़ी बदले जाए। ये काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? ऑप्शन दिया गया कबीरदास, दादू दयाल, गुरु नानक, कुंभन दास। तो यहां पर आप देख रहे हैं बड़ा ही कुछ सार्थक अर्थ देने वाले पंक्तियों को यहां पर कवि ने लिखा है कि रैण गवाई सोए की, मतलब रात हमने सोकर गंवा दिया, दिवस गवाइयां खाई, और दिवस क्या है, इधर उधर भटकने में हमने गंवा दिया। तो ये पंक्ति किसकी है? ये आप सभी के लिए भी समर्पित हो सकती है। सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा, गुरु नानक द्वारा लिखी गई ये पंक्तियां। अगला प्रश्न है कि ध्रुवदास ने भक्त नामावली में किसकी भक्ति की प्रशंसा की है? ऑप्शन दिया गया गोसाई विठलनाथ, बल्लभाचार्य, मध्वाचार्य या फिर रामानुजाचार्य। तो ध्रुव ध्रुवदास का जिक्र आपने इतिहास में पढ़ा होगा और ऐसा माना जाता है कि इन्होंने कुल बयालीस ग्रंथों की रचना की थी। यह भी सवाल पूछा जाता रहा है परीक्षाओं में। उसमें से एक इनके ग्रंथ का नाम दिया गया भक्त नामावली। इसमें इन्होंने भक्ति की प्रशंसा की है, आखिर किसकी की है? तो सही जवाब हो गया पहला ऑप्शन है गोसाई विठलनाथ की इन्होंने भक्ति की प्रशंसा की है। ये वही विठलनाथ जिनके की अष्टछाप से संबंध रहे हैं। अगला प्रश्न है कि मधुमालती के रचयिता है। बहुत ही छोटा प्रश्न है और सूफी काव्य से रिलेटेड, विकल्प पढ़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। मधुमालती के रचयिताकार कौन है? मंझन। सही जवाब हो गया ऑप्शन दूसरा।
अगला प्रश्न है कि रत्न खान और ज्ञानबोध किसकी रचना है? रतन खान और ज्ञानबोध किसकी रचना है? ऑप्शन दिया गया मलूक दास, अक्षर अनन्य, सुंदर दास, नंददास। तो यहाँ पर विकल्पों को देखने के बाद आपके मन में आने लगा होगा कि इसका सही जवाब है ऑप्शन पहला मलूक दास। ये वही मलूक दास हैं जिन्होंने कि आलसियों पर कुछ रचनाएं की हुई। ये भी सवाल पूछ लिया जाता है कि आलसियों से संबंधित किसने कुछ पदों को कहा है या फिर पंक्तियों को कहा है। तो सही जवाब हो गया मलूक दास और इनके ग्रंथ हैं रत्न खान और ज्ञानबोध। अगला प्रश्न है कि गुण निर्गुण कहियत नहीं जाके किस कवि की पंक्ति है? गुण निर्गुण कहियत नहीं जाके किसकी पंक्ति है? ऑप्शन दिया गया कबीर, नानक, दादू, रैदास। तो निर्गुण शाखा से रिलेटेड ये यहाँ पर पंक्ति दी गई है, हमें बताना है कि इसका सही जवाब क्या है। सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा, रैदास द्वारा इस पंक्ति को कहा गया है। अगला प्रश्न जो कि कथन से रिलेटेड है, कालदर्शी भक्त कवि जनता के हृदय को संभालने और लीन रखने के लिए दबी हुई भक्ति को जगाने लगे। क्रमशः भक्ति का प्रवाह ऐसा विकसित और प्रबल होता गया कि उसकी लपेट में केवल हिंदू जनता ही नहीं, देश में बसने वाले सहृदय मुसलमानों से भी न न जाने कितने आ गए। आप अगर पिछले प्रैक्टिस सेट को देखे होंगे, प्रैक्टिस सेट नंबर नौ को, तो ऐसे लग रहा है कि जहां से एक प्रश्न उसमें पूछा गया था, उसको छोड़ा गया था, वहीं से इस पंक्ति को आगे बढ़ा दिया गया। उसमें भी भक्ति के संबंध में बातें की गई थी। यहाँ पर देखिए उसी तरीके का कोटेशन एक उठा लिया गया कि अगर देखा जाए कालदर्शी भक्त कवि जनता के हृदय को, जब भी हृदय की बात आए, सामंजस्य की बात आए, हिंदू जनता की बात आए, तो तुरंत आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि इसका सही जवाब किसका हो गया, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ऑप्शन दूसरा इसका सही जवाब है। बाकी इस पूरी पंक्ति को ध्यान में रखिए, हो सकता है कि कहीं से कुछ तोड़कर भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है कि सोहे घनश्याम मग हेरति हथेरी ओट, ऊंचे धाम बाम चढ़ी आवत उतरी जा। इन पंक्तियों में नायिका की किस मनोदशा का वर्णन हुआ है? तो नायिका भेद से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पर इस बार पंक्तियों के माध्यम से पूछा जा रहा है कि नायिका किस मनोदशा में है। सोहे घनश्याम मग हेरति हथेरी ओट, ऊंचे धाम बाम चढ़ी आवत उतरी जा। तो इसमें किस चीज का उल्लेख किया गया है मनोदशा का? तो इसका जो सही जवाब यहाँ पर है किसमें है, उत्कंठा।
उत्कंठा जब हमारे अंदर होती है तो हम चीजों को देखने की कोशिश करते हैं, कभी उतार होता है, कभी चढ़ाव होता है। मान लीजिए आप किसी ऐसे व्यक्ति का दर्शन करना चाहते हैं जिसके बारे में आपने सुना है, लेकिन आज उसका दर्शन करने को आपका, आपको मौका मिलता है, तो आपका मन में उत्कंठा होगी। जिस चेयर पर या कुर्सी पर आप बैठे रहेंगे, जैसे उसका प्रवेश होगा आप उत्कंठित हो जाएंगे। तो कुछ पंक्ति उसी भावानुकूल यहाँ पर लिखी गई है कि सोहे घनश्याम मग हेरति हथेरी ओट, ऊंचे धाम बाम चढ़ी आवत उतरी जात। तो इसमें उत्कंठा, नायिका की मनोदशा किस तरीके की है, उत्कंठा वाली है। अगला प्रश्न है कि रीति काल में लला के लीलाट पर महावर दिखाई पड़ने लगी, वीर सखी हो गया, रणनात्मक ध्वनियों की बहार आ गई, नाद योजना से मादकता को बढ़ावा मिला, यह कथन किसका है? एक तरीके से आप देखेंगे कि ये आपके लिए नया प्रश्न हो सकता है अगर हम अभ्यास के दृष्टिकोण से देखें तो। इसमें कुछ शब्दों पर जोर दिया गया है, लला शब्द, फिर वीर, फिर नाद योजना। कहा गया है कि जहां पर लला, वीर, नाद योजना इत्यादि शब्दों के बहाने अगर कोई कथन कहा गया है, किसका कहा गया है? ऑप्शन दिया गया रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, जगदीश गुप्त, बच्चन सिंह। तो इसका जो सही जवाब यहाँ पर ऑप्शन चौथा है, बच्चन सिंह। हिंदी साहित्य के दूसरा इतिहास में रीतिकाल पढ़ते हुए आप इस कथन को देख सकते हैं। सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा। अगला प्रश्न है कि बानी को सार बखानियों सिंगार, सिंगार को सार किशोर किशोरी, उक्त पंक्तियां किसकी हैं? आलम, रसलीन, देव, कृपाराम। बानी को सार बख्यानो श्रृंगार, सिंगार को सार किशोर किशोरी, उक्त पंक्तियां किसकी हैं? सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा, देव द्वारा लिखी गई ये पंक्तियां हैं। नायिका भेद की संकीर्ण सीमा में जितना लोकचित्त आ सकता था, इस काल रीति का उतना चित्र निश्चय ही विश्वसनीय और मनोरम है। यह कथन किसका है? इस बार के प्रैक्टिस सेट में आप देख रहे हैं कि बहुत ही यूनिक टाइप के आपको कथन दिखाई पड़ रहे हैं। नायिका भेद के बारे में किसने इस बात को कहा है कि नायिका भेद की संकीर्ण सीमा में जितना लोकचित्त आ सकता था, इस काल यानी रीति का, का उतना चित्र निश्चय ही विश्वसनीय और मनोरम है। हजारी प्रसाद द्विवेदी, नगेंद्र, भगीरथ मिश्र, शिव कुमार मिश्र। इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन पहला, हजारी प्रसाद द्विवेदी का ये कथन है।
मतिराम के ललित ललाम का मुख्य वर्ण विषय क्या है? यानी यहाँ पर प्रश्न में ही बता दिया गया कि जो ललित ललाम नाम की रचना है वो मतिराम की है, और ये पहले भी हमने बताया हुआ है कि ललित ललाम एक अलंकार ग्रंथ है। ललित का मतलब ही होता है सौंदर्य या फिर अलंकार। उसका मुख्य वर्ण विषय क्या है? ऑप्शन दिया गया है अलंकार निरूपण, रस चर्चा, रस छंद विवेचन, नायक नायिका भेद वर्णन। तो शब्द में ही इसका अर्थ छिपा हुआ है और प्रश्न में ही इसका उत्तर। सही जवाब हो गया पहला, अलंकार निरूपण। अगला प्रश्न है कि बरवै छंद में किस कवि ने नायिका भेद का निरूपण किया है? ऑप्शन दिया गया कृपाराम, रहीम, रसनिधि, सोमनाथ। तो बरवै छंद हिंदी का एक छंद है बरवै छंद, इसी के नाम पर रहीम ने और तुलसीदास ने दोनों ने रचनाएं की हुई। आप कमेंट्स कर कर बताइए कि इन दोनों कवियों के कौन-कौन से ग्रंथ हैं जो कि बरवै छंद से जुड़े हुए। यहां पर प्रश्न को खींचकर हम रीतिकाल में देखते हुए देख रहे हैं कि नायिका भेद का जिक्र किया गया कि बरवै छंद का प्रयोग किसने किया है। तो हमें यहाँ पर नायिका भेद, रीतिकाल में ज्यादा नायिका भेद हुआ, लेकिन इस प्रश्न का जो सही जवाब है कि रहीम के द्वारा बरवै छंद में नायिका भेद किया गया है और उसका मैंने नाम भी बताया और आपके दिमाग में आ भी गया होगा बरवै नायिका भेद। देखिए प्रश्न कैसे घुमाकर पूछा गया है, बार बार मैं अपने कम्युनिटी सेक्शन में भी इस बात को कहता हूं और यहां पर भी ये सवाल इसी टाइप का पूछा गया। मान लीजिए आप इतना याद करके रखे हैं कि बरवे नायिका भेद रहीम की रचना है, तो अगर ये याद है तो आप देखिए कैसे छंद कैसे तोड़ दिया गया है, इसी रचना को ही तोड़कर प्रश्न बना दिया गया, लेकिन उत्तर क्या हुआ, रहीम ही हो गया। सही जवाब हो गया ऑप्शन दूसरा। यही तकनीक आप सभी को सीखना है। अगर आप कम पढ़े पढ़कर भी बुद्धि का प्रयोग करते हुए परीक्षा में ज्यादा से ज्यादा प्रश्न सही कर सकते हैं। चीजों को पहले पढ़ना सीखिए, उसको समझना सीखिए तो ज्यादा बेहतर होगा, न कि एक एक वाक्य को या फिर एक वाक्य को आधा पढ़कर ही उसकी व्याख्या करना शुरू करेंगे तो फिर अर्थ का अनर्थ होने लगेगा। चलते आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि मैंने श्री कृष्ण चंद्र को इस ग्रंथ में एक महापुरुष की भांति अंकित किया है, ब्रह्म करके नहीं, यह आख्यान किस कवि ने किया है? ऑप्शन दिया गया धर्मवीर भारती, द्वारिका प्रसाद मिश्र, मैथिली शरणगुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध। तो देखिए यहाँ पर जितने नाम दिए गए सभी में से कम से कम तीन ऐसे कवि हैं जिनका कि विषय वस्तु श्री कृष्ण से जुड़ा रहा है, अगर रचनाओं के दृष्टिकोण से देखें तो। तो यहाँ पर सवाल जो पूछा गया उसका सही जवाब है ऑप्शन चौथा, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जिन्होंने कि प्रिय प्रवास लिखा हुआ है और उसी के आधार पर।
ये कथन उठा लिया गया है कि मैंने श्री कृष्ण चंद्र को इस ग्रंथ में यानी प्रिय प्रवास में एक महापुरुष की भांति अंकित किया है, ब्रह्म करके नहीं। जब हम भक्ति काल पढ़ते हैं तो कृष्ण का जो रूप उभर कर सामने आता है वो है ब्रह्म का, लेकिन जब हम आधुनिक काल द्विवेदी युग में आते हैं तो खुद जो लेखक हैं, कवि हैं, उनका मानना है कि हमने एक सामान्य महापुरुष के तौर पर ही कृष्ण को देखने का प्रयास किया है। तो तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा कि भाई ये कौन सा ग्रंथ रहा है। अगला प्रश्न है कि दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज जो नहीं कही, यह कथन किस कवि का है? ऑप्शन दिया गया प्रसाद, मुक्तिबोध, निराला, पंत। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। जब आप इनके सरोज स्मृति को पढ़ेंगे या फिर तुलसीदास को पढ़ेंगे या राम की शक्ति पूजा को पढ़ेंगे तो ये कहीं ना कहीं आपको निराला के जीवन से जुड़ी हुई पंक्ति दिखाई पड़ेगी। इस पंक्ति को ध्यान में रखिए, पंक्ति खूब परीक्षाओं में पूछी जाती है, आगे भी पूरी संभावना है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा काव्य संग्रह महादेवी वर्मा का नहीं है? कौन सा काव्य संग्रह जो महादेवी वर्मा का नहीं है? यानी कि तीन ऐसे काव्य संग्रह होंगे ऑप्शन में जो कि महादेवी वर्मा के होंगे, हमें बताना है कौन नहीं है। नीरजा, निहार, गीतिका, दीपशिखा। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा, गीतिका जो है वो निराला जी की रचना है। बाकी जो आप तीनों रचनाएं देख रहे हैं, नीरजा, निहार, दीपशिखा, ये महादेवी वर्मा की। अब यहां पर जब हम जिक्र कर रहे हैं तो आपको प्रकाशन वर्ष ध्यान में रखना चाहिए और मुझे उम्मीद है कि जिस हिसाब से मैं अपने विद्यार्थियों के दिमाग को रबर की तरफ बढ़ाने की कोशिश करता हूं, आपका दिमाग रबर की तरफ बढ़ना भी शुरू हो गया होगा और प्रकाशन वर्ष, एक एक का प्रकाशन वर्ष आने लगा होगा। हमने पहले भी क्रम वाले सवाल में इसको किया है। अगला प्रश्न है कि कलगे बाजरी की कविता किसकी कविता है? कलगी बाजरे की। UGC NET के सिलेबस में भी इसको पढ़ना है। हमने अपने चैनल पर इसकी व्याख्या भी की है और महत्वपूर्ण तरीके से कैसे सवाल पूछे जाते हैं उसके बारे में भी बताया हुआ है। कलगी बाजरे की, जब इस कविता को मैं देखता हूं तो मुझे बीएचयू के अपने प्रोफेसर प्रोफेसर मनोज सिंह की याद आने लगती है और उम्मीद है कि जो भी बहुत सारे विद्यार्थी यहाँ बीएचयू में पढ़ने वाले उनसे इस कविता को जरूर पढ़े होंगे और उनको ये पूरी कविता याद भी थी। हमने बहुत प्रयास किया इस कविता को याद करने के लिए, अभी कुछ कुछ पंक्तियां छूट ही जाती। तो कलगी बाजरे की बातों ये बातों में आपके दिमाग में आ गया होगा कि ये अज्ञेय की कविता है। ऑप्शन दिया गया था निराला, मुक्तिबोध, भारत भूषण अग्रवाल।
अच्छा, एक चीज आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, एक अलग एंगल से देखा जाए कैसे हमें पढ़ते हुए चीजों को कोरिलेट करके तैयार करना है। यहाँ पर अगर निराला को छोड़ दिया जाए तो जितने भी नाम दिए गए किसी न किसी सप्तक से जुड़े हुए हैं। और जब मैं सप्तक का प्रयोग किया तो हमारे बहुत सारे विद्यार्थियों के दिमाग में ये बात कौंध गई होगी कि मुक्तिबोध, भारत भूषण अग्रवाल, अज्ञेय का संबंध किस सप्तक से है। मैं बार-बार ये जोर देना चाहता हूं कि जब आप तथ्यों को देखिए तो आपके सामने अब तक जितना भी पढ़े हुए हैं सब चीजें एकदम गूगल की तरह आने शुरू हो जाए। अगला प्रश्न है कि भूल कर जब राह, जब जब राह भटका मैं, तुम ही झलके हे महाकवि, सघन तम की आंख बन मेरे लिए। महाकवि निराला का उपयुक्त स्तवन किस परवर्ती कवि ने किया है? प्रश्न को समझना है। यहां पर ये जो पंक्तियां हैं वो महाकवि निराला के संदर्भ में पूछा गया है कि निराला के ही परवर्ती कवि ने लिखा है इसको कि भूलकर जब राह, जब जब राह भटका मैं, तुम ही झलके हे महाकवि, सघन तम की आंख बन मेरे लिए। बहुत ही प्रेरणादायक ये पंक्ति है। अगर आप किसी व्यक्ति में विश्वास करते हैं तो स्वभावतः ये पंक्ति आपके मन मस्तिष्क में आने लगेगी। किसने लिखा निराला के संदर्भ में? ऑप्शन दिया गया है शमशेर बहादुर सिंह, रामधारी सिंह दिनकर, धर्म विभारती, रघुवीर सहाय। तो इसका जो सही जवाब यहाँ पर हो गया कि ये बात कही है शमशेर बहादुर सिंह ने, यानी निराला के लिए शमशेर बहादुर सिंह ने इस कविता को लिखा है। फिर से मेरे मन में आया कि रामधारी सिंह दिनकर को छोड़कर इस ऑप्शन में जितने नाम दिए गए उनका संबंध किसी न किसी सप्तक से है। बस इतना कहकर मैं आगे बढ़ूंगा। अगला जो प्रश्न है, अनंत देवी जयशंकर प्रसाद के किस नाटक की पात्र है? अनंत देवी के कथन बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, प्राय परीक्षाओं में पूछे जाते हैं कि अनंत देवी का कथन क्या क्या है, या फिर कथन देकर ही पूछ लिया जाता है किसका है। इस बार अनंत देवी को पात्र के तौर पर पूछा जा रहा है। ऑप्शन दिया गया है ध्रुव स्वामिनी, राज्यश्री, अजातशत्रु, स्कंदगुप्त। तो अनंत देवी का संबंध किस नाटक से है? चौथा ऑप्शन सही है स्कंदगुप्त। जयशंकर प्रसाद के नाटक स्कंदगुप्त से संबंध है अनंत देवी का। तो स्कंदगुप्त आपके सिलेबस में भी लगा हुआ है। UGC NET की बात करें तो, तो आपके दिमाग में प्रकाशन वर्ष, अंकों की संख्या, पात्रों का नाम, दृश्य योजना, कौन-कौन से कथन हैं, अगर पढ़े होंगे तो धीरे-धीरे आ जाएंगे।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा नाटक उपेंद्र नाथ अश्क का नहीं है? कौन सा नाटक है जो उपेंद्र नाथ अश्क का नहीं है? ऑप्शन दिया गया छठा बेटा, सिंदूर की होली, अंजो दीदी, अलग अलग रास्ते। तो कौन सा ऐसा नाटक है जो उपेंद्र नाथ अश्क का नहीं है? इस नहीं पर हमें ज़ोर देना है। तो आपको आने लगा होगा आपके मन में कि हमने क्या क्या पढ़ा था उपेंद्र अश्क का। सही जवाब हो गया ऑप्शन दूसरा, सिंदूर की होली, जो उपेंद्र नाथ अश्क का नाटक नहीं है, बल्कि ये बहुत ही फ़ेमस नाटककार लक्ष्मी नारायण मिश्र का है, जिनको कि हम समस्या प्रधान नाटक लिखने के लिए जानते हैं। यह भी सवाल कई बार पूछा जाता है कि लक्ष्मी नारायण मिश्र जो कि समस्या प्रधान नाटक लिखने के लिए जाने जाते हैं और उनका नाटक कौन है, और UGC NET के सिलेबस में यह नाटक लगा भी है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि कुछ बेसिक प्रश्न हैं जो कि हर परीक्षा में आते ही रहते हैं, उनको अगर हम क्लियर कर लें तो निसंदेह परीक्षा में हम बढ़त बना लेंगे। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, पूछा गया कि निम्नलिखित में से सुरेंद्र वर्मा के किस नाटक में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का प्रश्न उठाया गया है? नायक खलनायक विदूषक, शकुंतला की अंगूठी, द्रौपदी, आठवां सर्ग। तो सुरेंद्र वर्मा का कौन सा ऐसा नाटक है जिसमें अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का प्रश्न उठाया गया है? अब सवाल आपके मन में आने लगा होगा, अगर आपने संविधान पढ़ा होगा तो ज़ाहिर सी बात है कि आप लोग केवल हिंदी की ही तैयारी नहीं करते हैं, हिंदी ही नहीं पढ़ते हैं, बल्कि आप अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स की भी तैयारी करते हैं। भले हम केवल हिंदी से जुड़े हैं, लेकिन संविधान में मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात की गई है, लेकिन सुरेंद्र वर्मा ने भी इसको अपने नाटक का विषय बनाया है। अब वो नाटक कौन है? सही जवाब हो गया ऑप्शन यहाँ पर चौथा ऑप्शन है आठवां सर्ग। आठवां सर्ग में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात की गई है। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है यहाँ पर, फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा रचित कहानी ठेस का नायक है। जब मैंने ठेस को देखा तो बीपीएससी का वो सिलेबस मुझे याद आ गया, यानी जो ट्री का एग्जाम होने वाला है एससीईआरटी किताब पढ़ते समय ठेस कहानी पर हमने चर्चा की थी। तो देखिए ठेस का नायक कौन है पूछा गया, ऑप्शन दिया गया सिरचन, घीसू, शेख जुम्मन, रामा। तो इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन पहला, सिरचन नाम का जो पात्र है वो ठेस कहानी में आया हुआ है और सिरचन एक खास कलाकारी के लिए जाना जाता है, कारीगर है, तो इस चीज को भी ध्यान में रखिए। बाकी आप देख रहे हैं यहाँ पर घीसू ये किस कहानी का पात्र है और किसके कहानी का पात्र है, ये आपके मन में आ जाएगा। शेख जुम्मन ये किस कहानी का पात्र है और किसके कहानी का पात्र है, ये भी आप अपने दिमाग में रखिए। उसी तरीके से रामा का जिक्र कहाँ हुआ है, खुदा ना खास्ता ये सब घूम फिर कर किसी भी परीक्षा में आ सकते हैं।
अगला प्रश्न है कि राग दरबारी उपन्यास में वर्णित गांव है। राग दरबारी उपन्यास में वर्णित गांव का क्या नाम है? ऑप्शन दिया गया है गंगौली, शिवपालगंज, बेलारी, मेरीगंज। तो देखिए ये प्रश्न नया नहीं है, बल्कि नए तरीके से यहाँ पर पूछा गया है। हम अगर पिछले प्रैक्टिस सेट को देखें तो ये प्रश्न आ चुका है, ठीक है। राग दरबारी उपन्यास में किस गांव की चर्चा की गई है? सही जवाब हो गया ऑप्शन दूसरा, शिवपालगंज। तो राग दरबारी में तो शिवपालगंज है, गंगौली में किसका है? आधा गांव का है। बेलारी की जब बात की जाएगी तो वहां पर गोदान आ जाएगा, और मेरी की जब बात की जाएगी तो मैला आंचल। तो ये प्रश्न नंबर 26 जो आपने देखा, ये देखने में केवल एक प्रश्न लग रहा है, लेकिन इसमें लगभग चार प्रश्न और उसके उत्तर छिपे हुए हैं। तो जब आप घुमाकर चारों तरफ से देखेंगे, आलोचनात्मक रूप से, समालोचनात्मक रूप से, तो चीजें आपके दिमाग में बैठती जाएंगी, आपका मनोबल भी बढ़ता जाएगा, आपको डर भी नहीं लगेगा। कुछ विद्यार्थियों ने कमेंट्स किया कि सर मुझे डर लगने लगा है, पुरानी चीजें मैं भूलना शुरू कर दिया हूं। क्यों? आप मत भूलिए, अगर यहाँ से जुड़े हुए हैं तो न सिर्फ आप अपने स्मृति को वापस लाएंगे, बल्कि दूसरे की भी स्मृति को ठीक कर देंगे। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित पहला उपन्यास कौन सा है? तो एक तो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने चार से अधिक उपन्यास लिखे हैं, इसलिए इस तरीके के सवाल बार-बार आते रहते हैं। अब उसमें हमें बताना है कि पहला उपन्यास कौन सा। ऑप्शन दिया गया है पुनर्नवा, अनापदास का पोथा, बाण भट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्र लेख। इस प्रश्न की खूबसूरती देखिए प्रिय विद्यार्थियों, देखिए इसको पूछा जा सकता था एक दो तीन क्रम से भी पूछा जा सकता था, और पूछा जा सकता था कि कौन सा क्रम सही है, लेकिन सवाल क्या पूछा गया कि पहला उपन्यास कौन सा है। तो हमें इन सभी उपन्यासों को दिमाग में रखना पड़ेगा, सभी के प्रकाशन वर्ष को दिमाग में रखना पड़ेगा, तो अपने आप हम खुद बता देंगे कि पहला उपन्यास कौन है। सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा, बाण भट्ट की आत्मकथा। तो आप देख रहे हैं चाहे वन लाइनर में आए चाहे क्रम में आए, तो हर एंगल से हमें देखना है। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है कि महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित उपन्यास है। महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित उपन्यास कौन सा है? ऑप्शन दिया गया पहला गिरमिटिया, तोड़ो कारा तोड़ो, अभिज्ञान, मृत्युंजय। इसका जो सही जवाब यहाँ पर पहला ऑप्शन है पहला गिरमिटिया। ये किसके जीवन पर आधारित है? महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित है। किसने लिखा? गिरिराज किशोर इत्यादि का नाम आपके मन में आने लगेगा। इसी तरीके से पिछले प्रैक्टिस सेट में हमने पढ़ा पहला राजा, एक उपन्यास आया था।
ठीक है, तो इसमें किसका जिक्र किया गया है? हमने कमेंट में पूछा भी था तो बहुत सारे विद्यार्थी ने बता भी दिया कि किसके बारे में कहा गया। तो इसीलिए मैं आप सभी से काफी प्रभावित हूँ। हमारे जितने भी विद्यार्थी हैं यहाँ पर बड़े ही शांत, धीर, गंभीर और अपने लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ने वाले, और आप लोगों के स्नेह और प्रेम को देखते हुए मैं बहुत ही गदगद आह्लादित हूँ कि आप मेरे उस उद्देश्य को सपोर्ट कर रहे हैं जिसके लिए मैं यहाँ पर आया हुआ हूँ। तो देखिए, आप जोड़ लिए यहाँ पर महात्मा गांधी के बारे में हम पढ़े, पहला गिरमिटिया है, लेकिन इसी प्रैक्टिस सेट में आपके दिमाग को मैं दौड़ा कर ले गया कि पहला राजा भी इसी तरीके से एक इसी तरीके की रचना है जिसमें कि जवाहरलाल नेहरू की चर्चा की गई है। पीली आंधी उपन्यास की लेखिका है, यानी पीली आंधी स्त्री द्वारा लिखी, लिखा, लिखा गया उपन्यास है। तो क्या है? कृष्णा अग्निहोत्री, प्रभा खेतान, मैत्रेयी पुष्पा, चित्रा मुदगल। इसका सही जवाब हो गया पीली आंधी। सही जवाब हो गया ऑप्शन दूसरा, प्रभा खेतान द्वारा लिखा गया ये उपन्यास है। इसी तरीके से एक उपन्यास है काली आंधी। अगर आप चाहें तो कमेंट्स करके बता सकते हैं कि किसका उपन्यास है या फिर किसकी रचना है। अगला प्रश्न है, घुमक्कड़ शास्त्र यात्रावृत्त के लेखक हैं। तो इसके लिए हमें ऑप्शन पढ़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जब भी अथातो घुमक्कड़ यात्रावृत्त की बात आएगी तुरंत आपके मन में आएगा राहुल सांकृत्यायन। ऋण जल धन जल रिपोर्ताज के लेखक हैं। तो प्रश्न में यही एक चीज बता दिया गया कि ऋण, ऋण जल धन जल रिपोर्ताज। सही जवाब हो गया ऑप्शन पहला फणीश्वर, फणीश्वर नाथ रेणु का। अगला प्रश्न है, प्रवासी की डायरी के लेखक। प्रवासी की डायरी के लेखक कौन है? ऑप्शन दिया गया हरिवंश राय बच्चन, रामधारी सिंह दिनकर, मुक्तिबोध या फिर निर्मल वर्मा। तो प्रवासी की डायरी आप पढ़े भी होंगे या फिर तैयारी करते वक्त इस रचना का नाम सुने होंगे। सही जवाब हो गया पहला ऑप्शन हरिवंश राय बच्चन के। वृंदावन लाल वर्मा की आत्मकथा है। यहाँ पर स्पेशली पूछ लिया गया कि वृंदावन लाल वर्मा की आत्मकथा क्या है। इसके पहले के प्रैक्टिस सेट में हमने इनके ऐतिहासिक उपन्यासों और नाटकों के क्रम को भी पढ़ा था, लेकिन सीधे सीधे आत्मकथा पूछ ली गई। ऑप्शन दिया गया अपनी खबर, तिरस्कृत, अपनी कहानी, मुक्त गगन में। तो यहाँ पर जो नाम दिए गए सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा, अपनी कहानी जो है वृंदन वृंदावन लाल वर्मा की आत्मकथा है। हो सकता है कि आगे की परीक्षा में पूछ लिया जाए कि अपनी कहानी रचना किस विधा में, तो देखने से ऐसे लग रहा है कि कहानी या इसमें लिखा हुआ है, लेकिन अगर थोड़ा सा चिंतन करेंगे तो अपनी कहानी का मतलब अपनी कथा, ठीक है। अगर आत्मकथा को हम तोड़ दें तो आत्म मतलब अपनी, कथा मतलब कहानी। उसी को दूसरे शब्द में वृंदावन वर्मा ने लिख दिया, जो कि आपके लिए परीक्षाओं में एक सवाल बन गया। इसी तरीके से प्रश्न बनते हैं, इसी तरीके से उत्तर भी बनते हैं। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि महादेवी वर्मा द्वारा रचित रेखा चित्र नहीं है। ऑप्शन दिया गया है अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथी, माटी की मूर्तें। तो जितने इसमें नाम दिए गए हैं सभी क्या हैं, रेखा चित्र हैं, लेकिन महादेवी वर्मा का कौन सा नहीं है। सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा, माटी की मूर्तें। तो किसका हो गया माटी की मूर्तें? सही जवाब है राम वृक्ष बेनीपुरी। माटी की मूर्तें अगर UGC NET के सिलेबस को देखेंगे तो उसमें इसको पढ़ना है। तो जाहिर सी बात है कि थोड़ा सा विस्तार में इसकी जानकारी आपके पास होनी चाहिए और हमने अपने चैनल पर इसकी जानकारी विस्तार से दी है। वक्त निकालकर आप उसका उपयोग कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि काव्यालंकार सार संग्रह किसकी रचना है? काव्यालंकार सार संग्रह किसकी रचना है? ऑप्शन दिया गया उद्भट, दंडी, रुद्रट, आनंदवर्धन। तो सही जवाब है यहाँ पर तुरंत आपके मन में आना शुरू हो गया होगा कि उद्भट पहला ऑप्शन। काव्यालंकार को ध्यान में रखते हुए एक से अधिक रचनाकारों ने लिखा है। काव्यालंकार, काव्यालंकार सार संग्रह, काव्यालंकार सूत्र, इस तरीके से आप ग्रंथों के नाम सुने होंगे। तो यहाँ पर रुद्रट की ये रचना है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अलंकारवादी नहीं है? अब देखिए नए पैटर्न में सवाल कैसे बनेंगे। यहाँ पर पूछ लिया है कि अलंकारवादी नहीं, तो भामह के नीचे दंडी लिख देगा, फिर मतलब जहां पर ये चार इस तरीके से ऑप्शन दिए गए हैं, अब नए पैटर्न में ये चारों ऐसे ऐसे लिखे जाएंगे, ठीक है। और फिर नीचे क्या बन जाएगा, कूट बन जाएगा। उसमें पूछ दिया जाएगा कि एक दो तीन या फिर दो एक, जैसे भी कूट बनते हैं। और फिर यही क्या हो जाएगा, बड़ा प्रश्न हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये प्रश्न नए रूप में नहीं आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। यही चीज मैं बार बार आप सभी को समझाना चाहता हूं, उम्मीद है कि आप लोग समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ अलंकारवादी आचार्य नहीं है, हमें बताना है। तो जितने भी नाम दिए गए हैं यहाँ पर, यहाँ पर नामों को देखने के बाद यहाँ पर जो है सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा। कुंतक क्या है, ये वक्रोक्ति सिद्धांत तो दिए हैं, लेकिन वक्रोक्ति को अलग हिसाब से देखा है, जबकि भामह ने भी वक्रोक्ति पर बहुत पहले विचार किया था। तो हमें जितने भी ऑप्शन दिए दिख, दिख रहे हैं यहाँ पर, उसमें जो कुंतक है उसका उनका संबंध अलंकारवादी आचार्यों से नहीं है। बाकी भामह ने तो पूरा अलंकार संप्रदाय स्थापित किया। उद्भट को आप इसी प्रश्न में देख रहे हैं, घबराने की जरूरत ही नहीं। हो सकता है कई बार जो प्रश्न होते हैं कोरिलेटेड होते हैं। और दंडी को आप अच्छे से जानते हैं कि काव्य शोभा करान धर्मान धर्मान अलंकारान प्रक्षते, इस तरीके से आप परिभाषा भी इंटरव्यू के लिए याद करके रखे होंगे। कुल मिलाकर इसका जो सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा।
काव्य को प्रकृति की अनुकृति किसने कहा है? ध्यान में रखना है कि काव्य को प्रकृति की अनुकृति यानी कि नकल किसने कहा है? ऑप्शन दिया गया प्लेटो, कॉलरिज, अरस्तु, मैथ्यू अर्नाल्ड। तो देखने से लग रहा है कि ये सभी यूरोपीय साहित्यकार हैं, यानी पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत इनको हमें पढ़ना रहता है। सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा। हाँ, तीसरा, अरस्तु द्वारा ये बात कही गई कि काव्य को प्रकृति की अनुकृति कहा जा सकता है। कई जगहों पे आता है कि पुनर्सर्जन के तौर पर भी देखा है, ठीक है, तो बात वही है। सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा। अगला प्रश्न है कि रस निष्पत्ति के संदर्भ में उत्पत्तिवाद का सिद्धांत किसका है? तो रस निष्पत्ति कि जब भी बात आएगी आपके मन में सबसे पहले आचार्य भरत के रस सूत्र का सूत्र आ जाना चाहिए कि भाव भावा विभावानुभाव विचारी संयोगाद रस निष्पत्ति। तो सबसे पहले तो इसको भरत मुनि ने इस पर चिंतन किया, लेकिन आगे चलकर रस सूत्र के चार व्याख्याकार आए, उसमें से हमें बताना है कि उत्पत्तिवाद का सिद्धांत किसका है। ऑप्शन दिया गया है भट्ट लोल्लट, भट्ट शंकुक, भट्ट नायक, अभिनव गुप्त। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर पहला ही ऑप्शन सही है कि भट्ट लोल्लट ने दिया था उत्पत्तिवाद का सिद्धांत। इसके अतिरिक्त आपको देखना है कि शंकुक ने क्या दिया, ठीक है, आप पढ़े भी होंगे, मैं छोटा-छोटा ही लिखूंगा। फिर भट्टनायक ने क्या दिया, ठीक, भट्टनायक का दो मामलों में है यहाँ पर, और अभिनव गुप्त ने क्या दिया, अभिव्यक्तिवाद। तो पढ़ भी देता हूं, भट्ट लोल्लट उत्पत्तिवाद, शंकुक अनुमितिवाद, जिसमें इन्होंने चित्र तुरंग न्याय, ये भी सवाल पूछा जा सकता है। तो देखिए मेरी कोशिश क्या है कि जब भी प्रश्न को आप देखिए और जितनी भी आप तैयारी किए हुए, थोड़ा सा वक्त लेकर प्रश्न पे पूरा तथ्य अपने सामने जुटा लीजिए। उसी तरीके से भट्टनायक ने भुक्तिवाद या भोगवाद इसको कहा जा सकता है, इसी में साधारणीकरण का जिक्र किया। अभिनव गुप्त ने अभिव्यक्तिवाद, और ये सभी जो वाद रहे इनका संबंध किसी न किसी दर्शन से रहा है, उन दर्शनों को भी ध्यान में रखिए। कोई न्याय दर्शन पे है, कोई मीमांसा दर्शन पे है, कोई शैव दर्शन पर है, ठीक है। चलते हैं आगे बात करते हैं, इस पर हमने विस्तार से वीडियो भी बनाया था रस निष्पत्ति को लेकर। हिंदी साहित्य के 80 वर्ष के लेखक हैं, हिंदी साहित्य के 80 वर्ष। ऑप्शन दिया गया नेमीचंद जैन, शिवदान सिंह चौहान, विश्वंभर नाथ उपाध्याय, शिव कुमार मिश्र। तो सही जवाब हो गया इसका ऑप्शन दूसरा, शिवदान सिंह चौहान ने हिंदी साहित्य के 80 वर्ष को लिखा था। यह पुस्तक का नाम है हिंदी साहित्य के 80 वर्ष। अगला प्रश्न है, principal, principles of literary criticism के लेखक है। ऑप्शन दिया गया Matthew Arnold, Wordsworth, Coleridge, I A Richards. तो हमने सुमेलित वाले में भी इस तरीके के प्रश्नों को देखा और वन लाइनर में भी देख रहे हैं और प्रकाशन वर्ष में भी देखा था। तो प्रिंसिपल्स ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म के जो लेखक हैं, सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा, आई ए रिचर्ड्स।
अगला प्रश्न है कि जन्म काल की दृष्टि से सूफी संतों का सही अनुक्रम है। सूफी संतों यानी कि सूफी काव्य से रिलेटेड यहाँ पर सवाल पूछा गया है कि और सही अनुक्रम क्या है। मान लीजिए इसी को यहाँ पर पूछा जा सकता है प्रेमाख्यान से भी जोड़कर, ठीक है। सूफी कवियों ने प्रेमाख्यान लिखा, इसी के लिए वो जाने भी जाते हैं। तो किसका सही अनुक्रम है हमें बताना है। ऑप्शन दिया गया निजामुद्दीन औलिया, शेख चिश्ती, शेख सलीम चिश्ती, मोइनुद्दीन चिश्ती। तो तमाम चिश्ती लोगों का नाम इसमें है, हमें बताना है कि सही अनुक्रम क्या है। तो पहले तो हमें बताना है ऑप्शन दूसरा जो है मोइनुद्दीन चिश्ती, निजामुद्दीन औलिया, शेख चिश्ती, शेख सलीम चिश्ती, ये क्या ऑप्शन सही है, ये वाला क्रम सही है। और आप जानते हैं कि अमीर खुसरो ने इसमें से किसके निधन पर एक शेर या कुछ पंक्ति कही हुई थी, वो आपके दिमाग में आनी चाहिए, फिर आ गई होगी ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। अगला प्रश्न है कि जन्म काल की दृष्टि से निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम क्या है। नाम दिया गया मीराबाई, रज्जब, मलूकदास, रैदास। तो सब में यही है, हमें बताना है कि सही वाला क्या है। सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा, रैदास, मीराबाई, रज्जब, मलूकदास। अगर इनका अगर क्रम आपको प्रकाशन मतलब इनके वर्ष के हिसाब से न भी याद हो तो भी आप आराम से जो भी क्रम आता है हिंदी साहित्य का इतिहास आप पढ़ेंगे तो इसके हिसाब से चौथा ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। अगला प्रश्न है कि प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या है। ठंडा लोहा, आत्महत्या के विरुद्ध, संसद से सड़क तक, उदिता। तो इसमें जितनी रचनाएं दी गई हैं सभी अलग अलग रचनाकारों की, ठीक है। ठंडा लोहा, आत्महत्या के विरुद्ध, संसद से सड़क, उदिता। तो इसका जो सही अनुक्रम है यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन है वही क्या है, सही हो गया। ठंडा लोहा धर्मवीर भारती, संसद से सड़क तक धूमिल, उदिता। आप देखेंगे कि शमशेर बहादुर सिंह की आत्महत्या के विरुद्ध, इसको आप कमेंट्स करके बताइए कि ये किसकी रचना है। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है, रचना काल की दृष्टि से भिखारी दास की निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है। श्रृंगार निर्णय, काव्य निर्णय, छंदार्णव, पिंगल, रस सारांश। तो पहले तो जितने नाम दिए गए हैं उन सभी रचना रचनाओं को भिखारी दास का मानकर ध्यान में रखना है। अब इसका सही अनुक्रम क्या हो गया, जिसमें रस सारांश सबसे पहले दिया हुआ वो ऑप्शन सही है। फिर इसके बाद रस सारांश जिसका प्रकाशन 1734 में बताया गया है। छंदार्णव पिंगल, पिंगल की जब भी बात की जाती है तो आप देखेंगे कि आदिकाल में इसकी चर्चा खूब होती है और पिंगल से सवाल भी पूछा जाता है, डिंगल और पिंगल। तो डिंगल में आप देखेंगे कि अपभ्रंश मिश्रित राजस्थानी का प्रयोग किया जाता है, जबकि पिंगल में अपभ्रंश मिश्रित ब्रज भाषा का प्रयोग होता है। तो इस तरीके से इसको भी ध्यान में रखिए, पिंगल पर चर्चा की है भिखारी दास ने। फिर इसके बाद काव्य निर्णय, काफी फेमस इनका ग्रंथ। फिर श्रृंगार निर्णय, निर्णय निर्णय करके दो इनके ग्रंथ हैं।
अगला प्रश्न है, जन्म काल की दृष्टि से कवियों का सही अनुक्रम क्या है? तो जितने कवियों का नाम यहाँ पर दिया गया है, माखनलाल चतुर्वेदी, सियाराम शरण गुप्त, बालकृष्ण शर्मा नवीन, भगवती चरण वर्मा। तो इसका जो सही जवाब है, पहला ही ऑप्शन सही है, मा, माखनलाल चतुर्वेदी। पुष्प की अभिलाषा और कर्मवीर को बिल्कुल ध्यान में रखिए, रिलेटेड सवाल आता है। अठारह सौ नवासी में इनका जन्म हुआ। फिर सियाराम शरण गुप्त पंचानवे में, बालकृष्ण शर्मा नवीन संतानवे में और भगवती चरण वर्मा 1903। ये क्या है, क्रम है। अगला प्रश्न है कि प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? निहार, आंसू, अनामिका, ग्रंथि। तो इसमें आप देख रहे हैं कि अलग-अलग रचनाकारों की ये के ये ग्रंथ है, निहार, आंसू, अनामिका, ग्रंथि। तो सबसे पहले जो जिसमें ग्रंथि है वो ऑप्शन सही हो जाएगा 1920, पंत अनामिका 1923। अनामिका को लेकर आपको दो ईयर ध्यान में रखने हैं। कई जगहों पे 1938 इसका क्या है, सेकेंड एडिशन जो आया है संस्करण, वो भी उसके हिसाब से भी सवाल पूछ लिया जाता है, लेकिन अभी 1923 वाला ध्यान रखना है। आंसू 1925 और जो निहार है 1930। तो ऑप्शन चौथा इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि लक्ष्मी नारायण लाल के नाटकों का सही अनुक्रम क्या है? तो लक्ष्मी नारायण लाल के नाटक दिए गए यहाँ पर दर्पण, मिस्टर अभिमन्यु, एक सत्य हरिश्चंद्र, मादा कैक्टस। जिसके हिसाब से जो दूसरा ऑप्शन है वो सही है, मादा कैक्टस, दर्पण, मिस्टर अभिमन्यु, एक सत्य हरिश्चंद्र। अब देखिए क्रम से पूछ लिया गया, यही कभी-कभी ए बी सी डी के हिसाब से भी पूछ लिए जाएंगे, ठीक है, और कभी-कभी इन चारों के नाम रहेंगे, फिर कूट भी पूछ लिया जाएगा ऐसे ऐसे करके। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, रूपक के कार्य की पांच अवस्थाएं होती हैं। इसी तरीके से हम जब प्रैक्टिस सेट नंबर 9 शायद देख रहे थे तो उसमें कुछ प्रकृतियों से रिलेटेड आए थे सवाल, वहां पर भी पांच प्रकृतियों की चर्चा की गई थी। और यहाँ पर देखिए क्या, रूपक के कार्य की पांच अवस्थाएं होती हैं तथा इनके द्वारा नाटकीय इतिवृत्ति की गति प्रकट होती है। इन कार्यावस्थाओं का सही अनुक्रम क्या है? तो कार्यावस्थाएं कितनी हैं? पांच हैं, लेकिन इनका क्रम पूछा गया है। एक तरीके से आप देखेंगे एकदम से नाट्यशास्त्र पर आधारित ये क्वेश्चन पूछा गया है। प्रयत्न, प्राप्त्याशा, नियताप्ति, फलागम, प्रारंभ। तो आमतौर पर जो संस्कृत पढ़े होंगे विद्यार्थी वो अच्छे से इसको बता देंगे कि इसका सही क्या है। तो पहले जिसमें प्रारंभ वाला है वही क्या ऑप्शन सही है, प्रारंभ, प्रयत्न, प्राप्त्याशा, नियताप्ति, फलागम। तो अब जैसा जानते हैं, ये देखिए आप सभी के जीवन से भी रिलेटेड है। अगर आप परीक्षार्थी हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो आपको पहले तैयारी शुरू करनी पड़ेगी, फिर आप प्रयास करेंगे, फिर इसके बाद आप परीक्षाएं देंगे तो उसमें सफल भी होंगे, असफल भी होंगे। असफल होंगे तो आगे हम उम्मीद करके पढ़ते रहेंगे। फिर नियताप्ति, रखेंगे कि जो भी हमारे लक के ऊपर रहेगा जरूर होगा। तो अगर आप लगे हुए हैं तो जरूर आज नहीं तो कल आपको सफलता मिलेगी और फल क्या हो गया आपके लिए, सफलता होगी। तो बात तो हो रही है यहाँ पर कार्यावस्था की, लेकिन आप अपने विषय को कैसे जीवंत रख सकते हैं। कई बार हम पढ़ते पढ़ते बोर हो जाते हैं कि क्या पढ़ रहे हैं, कार्यावस्था, प्रकृति, संधि, समास, नाटक क्या है। कई बार जीवन एकदम से तनाव से युक्त हो जाता है, लेकिन कैसे जीवंत बनाना, आपको अपने जीवन में काम के लिए प्रारंभ करना पड़ेगा, फिर कोशिश करनी पड़ेगी, फिर उम्मीद रखनी पड़ेगी, फिर आप होनी अनहोनी दोनों को ध्यान में रखेंगे, फिर परिणाम तक पहुंचेंगे। तो ये हो गया प्रेरणा के लिए मैंने इसका अर्थ अपने परीक्षार्थी जीवन से जोड़कर देख लिया। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है कि प्रकाशन काल के अनुसार निम्नलिखित निबंध संग्रहों का सही अनुक्रम क्या है। ऑप्शन दिया गया मिट्टी की ओर, अर्धनारीश्वर, वेणुवन, व्हाट पीपल। तो देखने से आपके मन में एक रचनाकार का नाम जरूर आ गया होगा कि हमने इनको पढ़ा था, रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है, तो आपको बस यहाँ पर बताना है कि सही क्या हो। तो मिट्टी की ओर जिसमें दिया गया सबसे पहले, यही ऑप्शन क्या हो गया यहाँ पर सही हो गया। 1946, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ अंठावन और 1961 की बात की गई है। तो लिख भी देता हूं मैं ताकि मान लीजिए कि वन लाइनर में आ जाए तो यहाँ जितने भी विद्यार्थी जुड़े हैं वो खाली हाथ न वापस आए, बल्कि कोई ना कोई अंक लाएं। देखिए आप परीक्षा में हॉल में क्या करने जाते हैं, अंक बटोरने के लिए जाते हैं। बैट्समैन पिच पर रन बटोरने के लिए जाता है और हमारे परीक्षार्थी परीक्षा हॉल में जाते हैं अंक बटोरने के लिए, नंबर बटोरने के लिए। ऐसा नहीं है कि जब आप परीक्षा हॉल में रहते हैं तो हम चैन की सांस लेते हैं, बल्कि हमें भी चिंता रहती है कि क्या हमने अब तक जो कोचिंग की वो कोचिंग का प्रभाव हमारे छात्रों पर, परीक्षार्थियों पर हो रहा है कि नहीं। जब आप अंक बटोर लेते हैं आपका रिजल्ट अच्छा आने लगता है, या फिर आपको लगता है कि हमने परीक्षा में अच्छा परफॉर्मेंस किया तो आप आकर कमेंट देते हैं। यही कमेंट हमारे लिए एक तरीके से प्रेरक तत्व के रूप में हमें एक तरीके से साहस बढ़ाता है। तो देखिए निबंध संग्रह की बात की जा रही थी, प्रश्न देखने में उनचास है लेकिन बहुत कुछ इसमें समाहित है। अगला प्रश्न है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है। अब उपन्यासों को आप देख रहे हैं, उपन्यासों को देखते ही आपके मन में उनके रचनाकार आने लगे होंगे। आधा गांव, राग दरबारी, लोक ऋण, मैला आंचल। इसमें तो कुछ ऐसे उपन्यास हैं जो कि बड़े चर्चित हैं, लेकिन एक ऐसा उपन्यास है जो कम पूछा जाता है और अगर मान लीजिए आगे की परीक्षा में पूछ लिया गया तो यही क्या करेगा, आपको आपको बढ़त बना देगा अगर आप जानेंगे तो। ठीक है ना, तो इस पे आप ध्यान रखिए। हम चलते हैं, देखते हैं कि प्रकाशन वर्ष के दृष्टिकोण से कौन पहले आएगा। तो देख रहे हैं आपकी जिसमें मैला आंचल सबसे पहले दिया गया है वो है उन्नीस सौ चौवन में, फिर आधा गांव आ गया उन्नीस सौ छाछठ में आधा गांव लिखा गया, राग दरबारी उन्नीस सौ अड़सठ में और जो लोक ऋण है उन्नीस सौ सतहत्तर में। जहां तक मुझे याद आ रहा है कि लोक ऋण जो है विवेकी राय द्वारा लिखा गया है। आ, जैसे कई बार क्या होता है कि जो रचनाएं मुझे कंफ्यूज रहती है कि आ, इसका उत्तर हंड्रेड परसेंट नहीं पता है, तो मैं आप सभी के लिए होमवर्क दे देता हूँ। ईमानदारी से मैंने बता दिया, आ, हर कोई जरूरी नहीं है कि हर चीज हर व्यक्ति को आती ही रहेगी। हमारी कोशिश रहती है कि हम परीक्षाओं में कितना ज्यादा से ज्यादा अंक बटोर लें, ठीक है। अगर मैं गलत भी बता दूंगा तो भी अच्छी बात नहीं, इसलिए उसको छोड़ ही देना चाहिए। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है। फिर से यहाँ से उपन्यास दे दिए गए ढेर सारे, और उपन्यासों को देखने से ये लग रहा है कि सभी उपन्यास स्त्री लेखिकाओं द्वारा लिखे गए। छिन्नमस्ता, शालमली, आपका बंटी, रुकोगी नहीं राधिका। तो क्रम के अनुसार पूछा गया तो सबसे पहले चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही हो रहा है कि रुकोगी नहीं राधिका, आपका बंटी जो कि UGC NET के सिलेबस में भी लगा हुआ है, शालमली, छिन्नमस्ता। सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा। आ, क्रम अगर देखा जाए प्रकाशन वर्ष ही लिख दूं तो उन्नीस सौ छाछठ, फिर आपका बंटी जो उपन्यास आपको पढ़ना है उन्नीस सौ इकहत्तर, शालमली जो उपन्यास लिखा गया है ये उन्नीस सौ सत्तासी में लिखा गया और छिन्नमस्ता लिखा गया है उन्नीस सौ तिरानवे में। अगला प्रश्न है कि प्रकाशन काल के अनुसार प्रेमचंद की निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम क्या है? कफन, पूस की रात, शतरंज के खिलाड़ी, नमक का दारोगा। तो क्रम के अनुसार अगर हम देखें तो सबसे पहले जिसमें नमक का दारोगा आ रहा है उसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो नमक का दारोगा जिसका प्रकाशन वर्ष रहा है उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में इसको लिखा गया। इसके बाद शतरंज के खिलाड़ी उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में, में ये कहानी लिखी गई। पूस की रात काफी फेमस ये कहानी उन्नीस सौ तीस ईस्वी में और कफन उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में लिखी गई। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि प्रेमचंद की कहानियों का क्या क्रम रहा है और ये तीनों कहानियां एक से एक है, बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट है ये मैं कहूं तो। प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित आलोचना ग्रंथों का सही क्रम क्या है? प्रेमचंद और उनका युग, कामायनी एक पुनर्विचार, अधूरे साक्षात्कार, दूसरी परंपरा की खोज। तो यहाँ पर जितने भी ये ग्रंथ दिए गए सब अलग-अलग आलोचकों के हैं। प्रेमचंद और उनका युग, पहले तो हम क्रम के हिसाब से देख लेते हैं कौन सा है। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर सही है, प्रेमचंद और उनका युग, रामविलास शर्मा उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। कामायनी एक पुनर्विचार।
बहुत ही बेहतरीन किताब मुक्तिबोध द्वारा लिखी गई उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। अधूरे साक्षात्कार नेमीचंद्र जैन द्वारा लिखा गया उन्नीस सौ ईस्वी में। दूसरी परंपरा की खोज नामवर सिंह द्वारा लिखी गई किताब उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में। तो ये देखिए, देखने में तिरपन नंबर का प्रश्न है और एक प्रश्न है, लेकिन इसमें लगभग चार प्रश्न समाहित है। क्रम के अनुसार, वन लाइनर के अनुसार या फिर कूट के अनुसार किसी तरीके से प्रश्न आएँगे तो आप तुरंत बता देंगे। यहाँ पर देखिए सीधे सीधे पूछा गया ऐसे, और वर्तमान समय में जो UGC NET का पैटर्न है वो ऐसे है। यहाँ पर प्रेमचंद युग हो जाएगा, फिर पुनर्विचार हो जाएगा, फिर साक्षात्कार हो जाएगा, फिर खोज हो जाएगा और पूछ देगा कि इसका सही अनुक्रम क्या है, तो उसी में ए बी सी ऐसे बस वही प्रश्न क्या हो गए, थोड़े से बड़े हो, होने लगे हैं, लेकिन पढ़ना आपको वैसे ही है जैसे आप पढ़ते हुए आ रहे हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि जीवन काल के अनुसार निम्नलिखित काव्य चिंतकों का सही अनुक्रम क्या है? अभिनव गुप्त, विश्वनाथ, पंडित राज जगन्नाथ, आनंदवर्धन। तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि जगन्नाथ जिसमें अंत में होंगे वही सब, वही आंसर क्या होगा, सही होगा। तो अंत में जगन्नाथ आप देख रहे हैं कि तीसरे ऑप्शन में आनंदवर्धन, अभिनव गुप्त, विश्वनाथ, पंडित राज जगन्नाथ, सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा। अगला प्रश्न है कि जन्म काल के अनुसार साहित्यकारों का सही अनुक्रम क्या है? रामविलास शर्मा, शिवदान सिंह चौहान, रागे राघव, प्रकाश चंद्र गुप्त। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर हमें बताना है कि कौन सा है। तो सबसे पहले जिसमें आप देख रहे हैं प्रकाश चंद्र गुप्त है, वही ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। प्रकाश चंद्र गुप्त, रामविलास शर्मा, शिवदान सिंह चौहान, रांगेय राघव। यहाँ तो जन्म काल के आधार पर सवाल पूछा गया, लेकिन अगर आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को हल किए होंगे या फिर परीक्षाओं में बैठे होंगे तो एक सवाल पूछा जाता है कि ये किस तरीके के साहित्यकार हैं। ये जितने भी साहित्यकार हैं ये मार्क्सवादी विचारधारा से प्रभावित रहे, चाहे वो प्रकाश चंद्र गुप्त के हों, गुप्त हों या फिर रामविलास शर्मा, शिवदान सिंह चौहान, रांगेय राघव। तो ये भी सवाल पूछा जाता है कि कौन किस तरीके का। तो आपने देखा कि ये जो प्रश्न बनाया गया है मार्क्सवादी विचारकों को एक जगह कलेक्ट कर लिया गया है। चलिए अब बात करते हैं हम स्थापना और तर्क पर आधारित जो भी प्रश्न प्राय परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। सवाल पूछा गया कि पश्चिमी दृष्टि से सभी कलाओं में गुणों का अनुसंधान ही तो सौंदर्य शास्त्र है, इसीलिए सौंदर्य अनुभव हेतु भारतवर्ष में काव्य को ललित कलाओं के अंतर्गत रखा गया है। कौन सही है और कौन गलत है हमें बताना है यहाँ। तो देख रहे हैं आप स्थापना और तर्क। स्थापना तो यहाँ पर जो दी गई है वो क्या है, सही है कि पश्चिमी दृष्टि से सभी कलाओं में गुणों का अनुसंधान ही सौंदर्य शास्त्र है। जब भी सौंदर्य शास्त्र की बात आएगी तो आपके दिमाग में वहां पर किसका नाम आएगा, सौंदर्य शास्त्र, जिसने एस्थेटिक नाम से बुक लिखा, ठीक है। तो क्रोचे का नाम आएगा वहां पर सौंदर्य शास्त्र।
और जो तर्क दिया जा रहा है, तर्क स्थापना के मुकाबले क्या है? गलत है। सही जवाब हो गया ए सही है और आर गलत। कहा जा रहा है कि इसीलिए सौंदर्य अनुभव हेतु भारतवर्ष में काव्य को ललित कलाओं के अंतर, ललित कलाओं के अंतर्गत रखा गया। काव्य को ललित कलाओं के अंतर्गत नहीं रखा गया है। ठीक है, सही जवाब हो गया ऑप्शन पहला। अगला प्रश्न है कि स्थापना काव्य का न्याय शास्त्र के न्याय तर्क से अलग नहीं होता। काव्य का न्याय शास्त्र के न्याय से अलग नहीं होता। काव्यार्थ की प्रतीति केवल शास्त्रगत वाच्यार्थ से ही संभव नहीं, इसके लिए काव्य के अपने न्याय का सहारा लेना होगा, क्योंकि काव्य न्याय का मूल आधार वक्रोक्ति है। अब इसमें हमें बताना है कौन सही और कौन गलत। तो ऊपर बताया गया काव्य का न्याय शास्त्र के न्याय तर्क से अलग नहीं होता, ये क्या है? गलत है। और जो नीचे तर्क दिया जा रहा है वो क्या है? सही है। तो इस तरीके से जो यहाँ पर सही जवाब हो रहा है, चौथा ऑप्शन सही हो रहा है कि स्थापना गलत है और तर्क क्या है? सही है। अगला प्रश्न है कि कवि का दर्शन जीवन के प्रति उसकी आस्था का दूसरा नाम है, जो उसकी सृजनात्मकता को प्रेरित करता है, क्योंकि कवि कर्म को प्रभावित करने वाला केंद्रीय बिंदु यही आस्था और आस्था वस्तुतः निर्दिष्ट सत्य की रागात्मक स्वीकृति है। अब हमें बताना है इसमें कि कौन सही है और कौन गलत है। तो इसका जो सही जवाब हो गया कि इसमें दोनों सही है। ठीक है, कवि का दर्शन जीवन के प्रति उसकी आस्था का दूसरा नाम। आप जानते हैं कि जितने भी कवि होते हैं किसी न किसी दर्शन से प्रभावित होते हैं। कवि का दर्शन जीवन के प्रति उसकी आस्था का दूसरा नाम, जो उसकी सृजनात्मकता को प्रेरित करता है। कोई आप देखेंगे कि मनोविश्लेषणवादी, कोई राष्ट्रवादी, कोई संस्कृतिवादी, कोई मार्क्सवादी, कोई अंबेडकरवादी, जिस तरीके का है उसी तरीके की रचना करता है। कहा गया कि क्योंकि कवि कर्म को प्रभावित करने वाला केंद्रीय बिंदु यही आस्था है जो, और आस्था वस्तुतः निर्दिष्ट सत्य की रागात्मक स्वीकृति है। तो इस तरीके से दोनों ऑप्शन क्या हो गए? सही हो गए। कविता दो शब्दों के बीच की नीरवता में रहती है। बहुत ही महत्वपूर्ण एक कथन, इंपॉर्टेंट पूछा भी जाता है। कविता दो शब्दों के बीच की नीरवता में रहती है, इसीलिए मौन भी अभिव्यंजना है। इसमें हमें बताना है कौन सही और कौन गलत है। सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा कि दोनों सही है। ठीक है, और कई बार ये पूछा जाता है कि मौन भी अभिव्यंजना किसका है? अज्ञेय का। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के लिए कविता इतनी प्रयोजनीय वस्तु है कि संसार की सभ्य असभ्य सभी जातियों में किसी न किसी रूप में पाई जाती है, क्योंकि मनुष्यता को समय समय पर जगाते रहने के लिए कविता मनुष्य के लिए आवश्यक है। अब हमें बताना है कि स्थापना है कि तर्क कौन सही है और कौन गलत है।
कहा जा रहा है कि मनुष्य के लिए कविता इतनी प्रयोजनीय मतलब उद्देश्य पूर्ण वस्तु है कि संसार की सभ्य असभ्य सभी जातियों में किसी न किसी रूप में पाई जाती है। ये बात क्या है, सही हो गई। और कहा गया कि मनुष्यता को समय समय पर जगाते रहने के लिए कविता मनुष्य के लिए आवश्यक है। ये भी क्या है, सही है। तो सही जवाब हो गया जिसमें दोनों सही है, ए सही है और आर भी सही है। अगला प्रश्न है कि भारतेंदु युग और उसका साहित्य आधुनिकता का प्रवेश द्वार है, इसीलिए उसके केंद्र में मनुष्य है, ईश्वरीय आस्था लेश मात्र भी नहीं है। अब हमें बताना है कि इसमें कौन सही है और कौन गलत है। तो कहा जा रहा है कि भारतेंदु युग और उसका साहित्य आधुनिकता का प्रवेश द्वार है, ये बात तो क्या है, ये बात सही है, लेकिन कहा जा रहा है कि उसके केंद्र में मनुष्य है, ईश्वरीय आस्था लेश मात्र भी नहीं, ये क्या है, गलत। ऐसा नहीं है केवल मनुष्य ही है, बल्कि ईश्वर को लेकर भी कुछ रचनाएं की गई। सही जवाब क्या हो गया कि ए सही है और आर गलत है, ऑप्शन दूसरा। अगला प्रश्न है कि पश्चिम के ज्ञानोदय से ही भारतीय साहित्य में अस्मिताओं का उदय हुआ, कारण कि भारतीय समाज से कोई विचार प्रेरणा उन्हें नहीं मिली। ये ज्ञानोदय को हम इनलाइनमेंट भी कहते हैं, ठीक है। और ऐसा माना जाता है कि जो 21वीं सदी है ये विज्ञान की सदी है, ज्ञानोदय की सदी है। तो पश्चिम के ज्ञानोदय से ही भारतीय साहित्य में अस्मिताओं का उदय हुआ। अस्मिताएं मतलब स्त्री विमर्श, दलित विमर्श, आदिवासी विमर्श, समलैंगिक विमर्श, किसान विमर्श, जितने भी तरीके के विमर्श हैं उनको हम अस्मिताओं से जोड़कर देखते हैं कि पश्चिम के ज्ञानोदय से ही भारतीय साहित्य में अस्मिताओं का उदय हुआ, कारण कि भारतीय समाज में कोई विचार प्रेरणा उन्हें नहीं मिली। अब हमें बताना है कि इसमें क्या सही है और क्या गलत है। तो ऐसी बात नहीं है कि भारत में अस्मिताओं को लेकर कोई चिंतन मनन नहीं हुआ, दोनों क्या यहाँ पर गलत हो रहा है। सही जवाब हो गया कि दोनों गलत है, ऑप्शन चौथा। अगला प्रश्न है कि युद्ध और प्रेम पारसी थिएटर के दो मूल भाव थे। ध्यान दीजिए, युद्ध और प्रेम, इसी को कहा जाता है वार एंड पीस। नाम सुने होंगे, एक रचना का भी नाम वार एंड पीस। प्रेम के स्थान पर शांति को भी रख सकते हैं, या फिर इसको कहा जा सकता है वार एंड लव भी कहा जा सकता है। युद्ध और प्रेम पारसी थिएटर के दो मूल भाव थे, क्योंकि राष्ट्र प्रेम और जनता में संघर्ष चेतना जागृत करने में पारसी थिएटर या नाटककार आगे थे। अब हमें इसमें बताना है कि कौन सही है और कौन गलत है। तो इसमें पहला ऑप्शन क्या है, सही है स्थापना जो दिया गया है, लेकिन तर्क जो दिया जा रहा है कि पारसी थिएटर नाटककार आगे थे। पारसी तो ज्यादातर मनोरंजनपूर्ण और चमत्कारपूर्ण शैली में रचना कर रहे थे। जब हम नाटक का इतिहास आप लोगों को पढ़ा रहे थे तो हमने बताया था। तो सही जवाब इसमें क्या हो गया कि ए सही है लेकिन आर क्या है यहाँ पर गलत है।
अगला प्रश्न है कि परिवर्तन सृष्टि का अटूट नियम है, लेकिन यह नियम साहित्य पर लागू नहीं होता क्योंकि मनुष्य की संवेदना अपरिवर्तित है। इसमें हमें बताना है क्या सही है और क्या गलत है। तो पहले तो बताया गया कि परिवर्तन सृष्टि का अटूट नियम है, सही ये हो गया स्थापना। लेकिन जो तर्क दिया जा रहा है कि यह नियम साहित्य पर लागू नहीं होता क्योंकि मनुष्य की संवेदना अपरिवर्तित है, यह बिल्कुल गलत है। आप जब आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास ग्रंथ पढ़ेंगे तो उन्होंने कहा कि जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है और जैसे जैसे जनता के चित्त में बदलाव आता है वैसे वैसे हमारा साहित्य बदलता है और फिर साहित्य बदलता है तो उसका इतिहास भी बदलता है। मैंने मोटे तौर पर मूल भाव बताया है। तो इस तरीके से इसका जो सही जवाब हो गया कि स्थापना तो सही है लेकिन तर्क क्या यहाँ पर गलत हो गया है। सही जवाब हो गया ऑप्शन पहला। अगला प्रश्न है कि शब्द का वास्तविक अर्थ वाक्य की गति में ध्वनित होता है क्योंकि वाक्य में प्रयुक्त होकर शब्द विषय का सम्मूर्तन करते हैं और नई अर्थ छवियों का उद्घाटन करके अपनी सार्थकता सिद्ध करते हैं। अब हमें बताना है इसमें कि कौन सही है और कौन गलत है। तो इसका जो सही जवाब है कि दोनों क्या है, सही है। ठीक है, ऑप्शन दूसरा, शब्द का वास्तविक अर्थ वाक्य की गति में ध्वनित होता है क्योंकि वाक्य में प्रयुक्त होकर शब्द विषय का समूर्तन करते हैं और नई अर्थ छवियों का उद्घाटन करके अपनी सार्थकता करते हैं। तो इस तरीके से दोनों ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। तो हमने स्थापना और तर्क पर आधारित प्रश्नों को देखा। उम्मीद है कि ऐसे प्रश्नों को पढ़ते हुए, हल करते हुए बोरियत महसूस होती होगी, लेकिन जो भी परीक्षार्थी इन सभी को समझ लिए, ये मानकर चलिए कि वे इस परीक्षा में बढ़त बनाकर चल रहे हैं और आपका उद्देश्य क्या है कि आपका एक एक नंबर आपके लिए महत्वपूर्ण है। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है वो सुमेलित से रिलेटेड है और यहाँ पर कुछ रचनाएं दी गई हैं और हमें सुमेलित करना है। गंगा लहरी, शिवा बावनी, रस रहस्य, श्रृंगार निर्णय। तो इसमें तो कुछ रचनाएं हैं जो कि पहले भी प्रश्न में आ चुकी हैं, तुरंत आप मिला लीजिए। गंगा लहरी जो रचना है वह किसकी है, पद्माकर की हो गई। शिवा बावनी, आंख बंद करके भूषण बता देना है। रस रहस्य जबरदस्त तरीके की रचना कुलपति मिश्र की। तो जितने भी यहाँ पर रचनाएं हैं, रचनाकार, सबको हमने मिला दिया। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है, पंक्तियां दी गई हैं और हमें उन पंक्तियों को रचनाकारों से मिलाना है। जाके कुटुंब सब ढोर ढोवंत, फिर हूं अजहूं बनारसी आसपासा। तो तुरंत आपके मन में आ जाएगा कि हमने रैदास जी को पढ़ा है। सही जवाब हो गया रैदास। और ध्यान देने वाली बात यह है कि जब आप सीर गोवर्धनपुर में जाएंगे, ये मैं बात उन बीएचयू के विद्यार्थियों को कर रहा हूं या फिर कोई विद्यार्थी कभी बीएचयू या बनारस उनको जाने का मौका मिलता है तो जाएं तो सीर गोवर्धनपुर है, जहाँ पर रविदास मंदिर है। और हर साल यहाँ पर पहले तो मेला लगता था, पता नहीं अब लगता है कि नहीं, लेकिन जबरदस्त, इसीलिए बनारसी का यहाँ पर प्रयोग हुआ। और रैदास हिंदी साहित्य में एक ऐसे रचनाकार हैं, जब हम अस्मिता मूलक विमर्श की बात करते हैं तो इन्होंने अपने जाति का बड़ा ही गर्वपूर्ण उल्लेख किया है। इनको कभी घमंड नहीं। आजकल लोग अपनी जातियों पर अलग-अलग तरीके से आ, मतलब कि गर्व महसूस करते हैं, उस जमाने में रैदास भी गर्व महसूस करते थे, यानी कि ये बात बहुत पुरानी है। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि जे मुख देखा ते ही हंसा, सुना ते आयहु आंसू, ये पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? ये पंक्ति है, देखने से ही लग रहा है कि अवधी भाषा में, और इसमें एक ही ऐसा कवि है जो कि अवधी में लिख रहा है, वो कौन है? जायसी। तो कई बार हम सुमेलन करते हैं लक्षण के आधार पर। अगला प्रश्न है कि हरि हैं राजनीति पढ़ियाए, समझी बात कहत मधुकर जो समाचार कछु पाए। तो कई बार तो इतना ही दूर पढ़े सवाल आ जाता है, हरि हैं राजनीति पढ़ियाए, ये किसका है? तो सही जवाब हो गया यहाँ पर सूरदास। जब गोभी उद्धव शतक गोपियों का विरह वर्णन पढ़ेंगे तो इसमें ये चर्चा आती है। और बहुत ही जाना माना यहाँ पर प्रश्न कि संतन को कहाँ सी करी सो काम, सही जवाब हो गया कुंभन दास। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर अड़सठ पर अगर हम विचार करें तो यहाँ पर दिया गया है रचनाओं को रचनाकारों के साथ सुमेलित करना है। रचनाएं दी गई हैं उक्ति व्यक्ति प्रकरण, वर्ण रत्नाकर, राउल वेल, कुवलय माला कथा, श्रावक चार। तो ये जितनी भी रचनाएं दी गई लगभग सभी आदिकाल से जुड़ी हुई रचनाएं हैं, ठीक है। और प्रैक्टिस सेट में ऑलरेडी ये कई बार आ चुकी हैं। उद्यतन सूरी की जो रचना है वो कौन सी है? कुवलयमाल कथा। रोडा कवि, यहाँ पर रोड कवि लिखा हुआ लेकिन रोडा कवि के तौर पर जाना जाता है। इनकी जो रचना है उसका नाम है राउल वेल। दामोदर शर्मा की रचना हो गई उक्ति व्यक्ति प्रकरण। ठाकुर जतीश्वर की रचना हो गई वर्ण रत्नाकर, ठीक है। तो सही जवाब यहाँ पर आप देख रहे हैं जो हमने मिलान कर लिया। श्रावक चार जो नाम की रचना है वो है देवसेन की। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर अड़सठ जो है देखने में एक प्रश्न सुमेलित के तौर पर है, लेकिन इसमें लगभग पांच प्रश्न जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न है कविता संग्रहों को उनके प्रकाशन वर्ष के साथ सुमेलित करना है। कितनी नावों में कितनी बार, चांद का मुंह टेढ़ा है, काल तुझसे होड़ है मेरी, लोग भूल गए। जितनी भी रचनाएं यहाँ पर दी गई हैं सभी रचनाएं अलग-अलग रचनाकारों की हैं, किसी एक रचनाकार की नहीं है। अज्ञेय, मुक्तिबोध, ठीक है, शमशेर बहादुर सिंह, या फिर लोग भूल गए हैं रघुवीर सहाय। तो इस तरीके से हमें मिलान करना है यहाँ पर। कितनी नावों में कितनी बार, सही जवाब हो गया उन्नीस सौ सड़सठ। चांद का मुंह टेढ़ा उन्नीस सौ चौसठ।
काल तुझसे होड़ है मेरी, सही जवाब हो गया उन्नीस सौ इकहत्तर। लोग भूल गए हैं, सही जवाब हो गया उन्नीस सौ बयासी। तो ये रचनाएँ हैं और इनके प्रकाशन वर्ष। देखिए यहाँ पर मिलान के लिए आया है। अब आगे हो सकता है परीक्षा में इन रचनाओं का नाम दे, दे दिया जाए और फिर पूछा जाए कि क्रम के अनुसार सही कौन है, तो ए बी सी डी ऐसे करके दे, दे दिया जाएगा, छी चार ऑप्शन फिर बन जाएगा। तो यही है बदलते हुए पैटर्न को समझना है हमें। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कवियों को उनके प्रकाशन वर्ष के साथ सुमेलित कीजिए। विष्णुप्रिया, स्वप्न, हेम किरीटनी, श्रांतपथी। तो यहाँ पर भी जो मिलान करना है सभी अलग-अलग रचनाकारों की कविताएँ। विष्णुप्रिया का जो प्रकाशन वर्ष हुआ है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। स्वप्न, विष्णुप्रिया आप मैथिली शरण गुप्त को देख लीजिए। स्वप्न, ठीक है, स्वप्न का रामनरेश त्रिपाठी, इसको हम देखते हैं, उनके जितने भी ग्रंथ हैं सब खंड काव्य के अंतर्गत हैं और लगातार ही लिखे गए। उन्नीस सौ उनतीस। हेम किरीटिनी चतुर्वेदी जी का हो गया, ठीक है, तो इसको हम मिलान कर लेते हैं उन्नीस सौ इकतालीस। और श्रांत पथिक ये हो गया श्रीधर पाठक का, तो इसका जो प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ दो ईस्वी। तो इस तरीके से हमने रचनाओं को मिलान कर लिया प्रकाशन वर्ष के दृष्टिकोण से। अगला प्रश्न है यहाँ पर पात्रों से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। आकुली किलात, अश्वसेन, युयुत्सु, औष्णरी। तो देखिए हम प्रैक्टिस कर रहे हैं तो कोशिश ये है कि हम ऑन द स्पॉट मिलाएं, नहीं तो अगर एक हाथ आप रचना मतलब पात्र को जानते हैं और उसको मिलान करके इसमें आप टैली कर सकते हैं, ठीक है ना। तो युयुत्सु की जब भी बात आएगी तो अंधायुग का हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सी का वी, तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि आकुली किलात जो है वो किसका है, आकुली किलात जो है वो कामायनी का है, अश्वसेन रश्मि रथी का है और औष्णरी जो है वो है उर्वशी का। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने मिलान किया और ऑप्शन तीसरा सही हो गया। लेकिन आगे की परीक्षा के लिए आप ध्यान में रखिए, दो यहाँ पर नए नए आए हुए हैं, आकुली किलात और अश्वसेन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पात्रों को उनके नाटकों के साथ सुमेलित कीजिए। पात्रों का नाम दे, दे दिया गया है और सुमेलित करना है। तो विलोम का संबंध किससे है, आषाढ़ का एक दिन। फिर इसके बाद जो गालव है, गालव का संबंध है माधवी से। आत्मन दिया गया है, इसका संबंध है मिस्टर अभिमन्यु से। और पृथु का संबंध है पहला राजा। तो देखिए पहला राजा की चर्चा मैं कर रहा था, यहां पर एकदम से क्लियर हो गया है कि ये नाटक विधा है, लेकिन किसको इसमें रखा गया है, ठीक है, तो पृथु इसका पात्र है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पात्रों को उनकी कहानियों के साथ सुमेलित कीजिए। अलोपीदीन, झुरिया, जोखू, अमीना। तो एक तरफ तो पात्र दिए गए, दूसरी तरफ कहानियां हैं, वो भी कहानियां किसकी हैं? सभी कहानियां आप देख रहे हैं पहली बार किसी एक खास रचनाकार की लगी हुई है। तो अमीना का संबंध ईदगाह से, जो कि आपकी UGC NET के सिलेबस में भी है। यहाँ पर झुरिया शब्द का प्रयोग किया गया है। झुरिया किसकी है? वो है सदगति कहानी की पात्र है। जोखू का संबंध किससे है? ठाकुर का कुआं से है। और अलोपी दीन का संबंध आप देख रहे हैं कि नमक का दारोगा से। ठाकुर का कुआं नाम से प्रेमचंद ने कहानी लिखी, लेकिन कविता भी इस पर लिखी गई है। हाल फिलहाल में काफी विवाद भी हुआ था और आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि यह किसकी कविता है। अगला प्रश्न है, उपन्यासकारों को उनके उपन्यासों के साथ सुमेलित करना है। ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर, एक जमीन अपनी, कोई बात नहीं, कथा सतीसर, कोई एक, समय सरगम। तो हमें मिलाना है समय सरगम जो है वो किसका है? कृष्णा सोबती का। कथा सतीसर ये हो गया, ये रचना हो गई चंद्रकांता। चित्रा मुदगल एक अपनी जमीन, और अलका सरावगी कोई बात नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर आपने देखा कि जो जो रचनाकारों का नाम दिया गया था उपन्यासकारों का, उनके उपन्यासों को हमने सुमेलित कर दिया। निम्नलिखित रचनाओं को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित करना है, और ये जो रचनाएं आ गई वो सब भारतीय काव्य शास्त्र से रिलेटेड आ गए। रसमंजरी, भाव प्रकाशन, साहित्य दर्पण, नाट्य दर्पण। तो रसमंजरी का संबंध किससे है? भानुदत्त से। भाव प्रकाशन शारदा तनय, साहित्य दर्पण विश्वनाथ और नाट्य दर्पण पिछले भी प्रैक्टिस सेट में आया था रामचंद्र गुणचंद्र। तो इस तरीके से हमने इस पूरे प्रैक्टिस सेट में कुल 75 प्रश्नों पर विचार किया और ये सभी प्रश्न आपने देखा कि अलग-अलग नेचर के रहे, सुमेलित, प्रकाशन वर्ष, कथन, रचनाओं के हिसाब से, विषय वस्तु के हिसाब से, ठीक है, स्थापना और तर्क। तो परीक्षाओं में आमतौर पर जिस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं, हम उसी को ध्यान में रखते हुए ऐसे अभ्यास सेट को प्रस्तुत कर रहे हैं। उम्मीद है कि आपकी तैयारी अच्छी चल रही है और आप अपना मूल्यांकन भी कर पा रहे हैं। तो कमेंट्स कर कर जरूर इस वीडियो लेक्चर के बारे में बताइएगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।